स्टूडेंट्स, हमारा जो लास्ट जो लेक्चर था उसमें हम neo classical approach of management हमारा कंटिन्यू था, जो कि हमारा कंप्लीट नहीं हो पाया था, बीच में रह गया था। तो ये 1930 और 60 के बीच का पीरियड है न्यू क्लासिकल अप्रोच जब डेवलप हुई थी। तो ये हमने कंप्लीट कर लिया था अपना ये वाला कि इसका मतलब हॉथॉर्न स्टडीज़ पे बेस्ड है नाइनटीन ट्वेंटीज़ की, जिसने ग्रू किया जो लिमिटेशंस थी क्लासिकल थ्योरी की उसको, ठीक है। अटेंशन जो फोकस की गई वहाँ पे जॉब्स एंड मशीन्स से हट कर की गई, आ, मतलब जो सोशल और साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन था एम्प्लॉयज़ का उसके उसको उसके वहाँ पर शिफ्ट हुआ ये, ठीक है। ह्यूमन साइड पे जो है शिफ्ट हुआ ये वाला मैनेजमेंट। तो हॉथॉर्न एक्सपेरिमेंट फोकस कहाँ कहाँ करता है, हमने ये social factors, group leadership, communication, conflict, supervision, ये हमारा प्रीवियस वीडियो में कंप्लीट हो गया था यहाँ तक। अब नेक्स्ट हमारा आता है जॉर्ज एल्टन मायो <clears throat> ने ये वाली जो स्टडी है वहाँ से कंसिडर हुआ था, उन्होंने वो फाउंडर थे न्यू क्लासिकल थ्योरी के, ठीक है, लीडर थे टीम के। जो फेमस हॉथॉर्न एक्सपेरिमेंट है जो वेस्टर्न इलेक्ट्रिक कंपनी पे यूएसए में ड्यूरिंग 1927 और 32 के बीच के पीरियड के बीच जो स्टडी थी जिस पे बेस्ड थी ये थ्योरी न्यू क्लासिकल। तो और इसमें थ्री एलिमेंट्स थे जो कि बताए गए हैं, Hawthorne experiment, human relation movement and organisational behaviour. Mainly ये थ्री एस्पेक्ट्स थे जिस पे बेस्ड थी न्यू क्लासिकल अप्रोच हमारी। Appraisal of neo classical approach का क्लासिकल क्या है, सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन था अंडरस्टैंडिंग के ह्यूमन बिहेवियर के at work and in organisation. मतलब ये चीज़ को जो एक अवेयरनेस थी उसको शिफ्ट किया गया कि केवल जो हमारे एक न्यू आइडियाज़ और टेक्निक्स को डेवलप किया गया कि जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं they are not only to do work in मतलब only to do work, their contribution is not only for the completion, uh, for the completion of job only, their sentiment, their sentiments and culture patterns are also valuable, ठीक है। These are the most valuable assets of any organization. ये जो स्टडी uh, है ये उस पर बेस्ड है, एक न्यू आइडियाज़ और टेक्निक्स पे एक बेटर अंडरस्टैंडिंग ह्यूमन बिहेवियर की यहाँ पे इसमें अपना स्ट्रेस दिया गया है। ये कंट्रीब्यूटर्स की ऐसी अप्रोच है जो रिकॉग्नाइज करती है ऑर्गेनाइजेशन को, जो हमारा सोशल सिस्टम सब्जेक्ट है, to the sentiments and culture patterns of the members of the organisation. जो हमारे ग्रुप डायनामिक्स हैं, leadership, motivation, participation, job environmental etcetera, ये कॉन्स्टिट्यूट करते हैं हमारे न्यू क्लासिकल थ्योरी को। ये सारी चीज़ें इसमें जो कंट्रीब्यूशन है मेनली कि ग्रुप ग्रुप में कैसे काम करना है, ऑर्गेनाइजेशन को कैसे डील करना है थ्रू लीडरशिप, मोटिवेशन, पार्टिसिपेशन होना चाहिए वर्कर्स का, मतलब mainly concern with sentiments and psychological needs of the employees. ये एक अप्रोच है जिसने चेंज किया व्यू को कि एम्प्लॉयज़ आर टूल्स, जो ये tools of further the belief that employees are valuable resources, they are not only the tools, they are valuable resources.
It also lay down the foundation of later development in management theory. जो हमारी न्यू क्लासिकल अप्रोच है is not free from limitations. Limitations her theory में हर जगह पे होती हैं। इसमें लिमिटेशंस क्या क्या है? It lacks the precision of classical theory because human behaviour is unpredictable. Human behaviour है ये एक सोशल नीड्स, साइकोलॉजिकल नीड्स हम एज पर पर्सन या हम इसको फुलफिल नहीं कर सकते because human nature is सब ह्यूमन नेचर क्या होती है? अनप्रिडिक्टेबल होती है, जिसको हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। तो ये एक लैक पॉइंट जो है उसका ये है। Secondly conclusion, lack scientific validity है यहाँ पर, सफ़र फ्रॉम जो क्लिनिकल बयास हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पे, ये थोड़ी सी जो एक आ, मतलब हर हर थ्योरी की अपनी इम्पोर्टेंस है और वहाँ पे कुछ ना कुछ डीमेरिट्स भी हर थ्योरी के हैं। और क्या है एप्लीकेशन क्या है? वेरी डिफ़िकल्ट है, फंडामेंटल चेंजेस चाहिए हमें थिंकिंग में, एटीट्यूड में, मैनेजर्स के भी और वर्कर्स के भी। तो थोड़ी सी जो एक इसकी जो हमें लगता है कि डीमेरिट्स क्या हो सकते हैं वो हमने डिस्कस किया है। अब classical and neo classical theory के बीच का डिफरेंस अगर हमें बोलना हो या हमें डिफरेंस पता करना हो तो classical and neo classical approach क्या है? मैनेजमेंट की है, आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन है to the development of management thought. Mainly अगर मैनेजमेंट थॉट आपके पास आता है तो क्लासिकल न्यू क्लासिकल थ्योरी ही आपको <clears throat> मेंशन करनी है। यहाँ पे क्लासिकल थ्योरी में क्या है? अटेंशन दी गई दी हुई है, फोकस किया गया है जॉब एंड मशीन्स पे। On the other hand neo classical approach क्या है? एम्फसाइज करता है इंक्रीजिंग प्रोडक्शन, प्रोडक्शन कैसे हम इंक्रीज कर सकते हैं through an understanding of people, ठीक है। According to proponents of this theory, if manager understand their people and adapt their organization to them, अगर अपने जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं, हमारे सबॉर्डिनेट्स हैं, अगर मैनेजर्स आपस में एक दूसरे को समझें, अडॉप्ट करें ऑर्गेनाइजेशन को, सक्सेस करना चाहते हैं, यूजुअली उन चीज़ों को फॉलो करें, ठीक है। तो क्लासिकल जो एक क्लासिकल थ्योरी है स्ट्रेस करती है on task and structure, mainly class पे और स्ट्रक्चर पे टास्क जो होती है, एक ही रैकल पोर्शन है वहाँ पे स्ट्रेस करती है, और न्यू क्लासिकल एम्फोसाइज करती है पीपल आस्पेक्ट पर। अब हम पॉइंट्स ऑफ डिस्टिंक्शन लेते हैं दोनों के बीच में, जिससे कि हमें एक सिंपल सी लैंग्वेज में हमें पता चल जाए, हमें क्लियर हो जाए कि दोनों अप्रोच हैं क्या। सिंपल सी जो ये पॉइंट्स हैं इनसे हमें पूरा नोट आउट हो जाएगा, पूरा हम सिंपली हम बोल सकेंगे, हमें पता चल जाएगा चार छः पॉइंट्स में कि ये इनके बीच का डिफरेंस क्या है। तो पहला क्या है? फोकस फंक्शन। वहाँ पे क्या है क्लासिकल में economic demand of workers, economic demand पे फोकस किया गया है। यहाँ पे फोकस किस चीज़ पे है? Emotions and human qualities of worker. Focus point क्या है? जो फोकल पॉइंट है वहाँ पे इकोनॉमिक डिमांड है, यहाँ पे emotions and human qualities. Second होता है स्ट्रक्चर, वहाँ इम्पर्सनल स्ट्रक्चर है, ठीक है, क्लासिकल अप्रोच में, और यहाँ पे मैकेनिस्टिक इम्पर्सनल और मैकेनिस्टिक है और जो हमारी नियो क्लासिकल थ्योरी है वहाँ पे सोशल सिस्टम है। वहाँ पे मशीन्स की तरह जॉब केवल वर्क लेना है, ठीक है, अपने एम्प्लॉयज़ से और यहाँ पर एक सोशल सिस्टम के में कैसे एक सोशल सिस्टम के अंदर अपने वर्कर्स के साथ हमें मोर एंड मोर कॉपरेशन के और मोटिवेशन एक लीडरशिप क्वालिटी के साथ कैसे ग्रुप डायनामिक्स के थ्रू हम अपना वर्क परफॉर्म करते हैं। थर्ड होता है एप्लीकेशन। एप्लीकेशन ऑटोक्रेटिक मैनेजमेंट है, में है क्लासिकल अप्रोच की और स्ट्रिक्ट रूल्स जहाँ पे होते हैं, वाइल ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस है न्यू क्लासिकल अप्रोच। एम्फोसिस कहाँ पे है? डिसिप्लिन। एम्फोसिस किस चीज़ पे दिया गया? डिसिप्लिन पे और रेशनैलिटी, बिल्कुल जो प्रैक्टिकल एक वे होता है वहाँ पे एम्फोसाइज किया गया है। और पर्सनल जो हमारी न्यू क्लासिकल है वो हमारी पर्सनल सिक्योरिटी पे और सोशल डिमांड पे, हमारी पर्सनल सिक्योरिटी और सोशल डिमांड मतलब हमारी वर्कर्स पार्टिसिपेशन, एक पूरा सिक्योरिटी जो है सोशल, उसके ऊपर दिया गया है स्ट्रेस और सोशल डिमांड्स पर। अब वर्क गोल क्या है वर्कर्स के? मैक्सिमम रेमुनरेशन एंड रिवॉर्ड, ठीक है, वहाँ पर है क्लासिकल अप्रोच में वर्क लेना है, ठीक है, हम डील कर रहे हैं एज आ, हम टूल्स और मशीन्स की तरह डील कर रहे हैं, मैक्सिमम रेमुनरेशन लेना है, ठीक है, रिवॉर्ड लेना है, while attainment of organisational goals. Organisational goals को हम अटेन कर रहे हैं, किस तरह अटेन कर रहे हैं? एक सोशल सेंटिमेंट्स के साथ और एक सोशल बिहेवियर के साथ। नेक्स्ट आता है हमारा कंसेप्ट अबाउट मैन। कंसेप्ट क्या है अबाउट मैन? ये इकोनॉमिक है, इकोनॉमिक बीइंग है वाइल सोशल बीइंग है। जो क्लासिकल थ्योरी इकोनॉमिक बीइंग है और कंसेप्ट जो मैन को लेके कंसेप्ट है वो है वहाँ पे न्यू क्लासिकल में सोशल बीइंग। कंटेंट, यहाँ पे कंटेंट है साइंटिफिक मैनेजमेंट, एडमिनिस्ट्रेटिव जो कि हमने तीनों पढ़े हैं, bureaucratic management, while Hawthorne experiment, human relation movement and organisational behaviour. ये इन चीज़ पे इसके कंटेंट्स ये हैं तीन कंटेंट्स। रिलेशन क्लासिकल थ्योरी में formal relation, while neo classical में informal relation, nature mechanistic while organistic. वहाँ पे मैकेनिस्टिक नेचर है और यहाँ पर ऑर्गेनिस्टिक।